ओम शांति। आत्मा बनकर बैठे अपने मस्तक सिंहासन पर। बाबा की हमारे लिए मुख्य श्रीमत है अशरीरी होने की, आत्माभिमानी होने की। इसी के सूक्ष्म संस्कार हम सतयुग तक भी ले जाते हैं, क्योंकि हम इसके बहुत सारे अभ्यास कर लेते हैं यहाँ। तो अशरीरी होना है हमें, अर्थात स्वयं को देह से न्यारे फील करना है। और जैसे ही हम देह से स्वयं को न्यारा फील करेंगे तो हमारा चित्त पूरी तरह शांत होने लगेगा और हमें डीप साइलेंस की अनुभूति होने लगेगी। तो पहले चिंतन रखना है, विजुअलाइजेशन रखना है, आत्मा के स्वरूप को देखना है, फिर अभ्यास करते करते ये डीप साइलेंस आती जाएगी, हमारे चारों ओर सन्नाटा अनुभव होने लगेगा, हमें भी और दूसरों को भी होने लगेगा। जब कोई हमारे सामने आएगा, हम उसे दृष्टि देंगे, आत्मिक दृष्टि, तो उनको भी अशरीरी होना सरल हो जाएगा, आत्मानुभूति हो जाएगी। तो हम इस चीज के महत्व को समझें और चलते फिरते कामकाज करते हुए इसकी बहुत प्रैक्टिस कर लें, बहुत प्रैक्टिस, क्योंकि प्रैक्टिस से ही अनुभूति होती है। कई लोग ऐसा कर लेते हैं कि अनु प्रैक्टिस की कुछ ज़्यादा अनुभव तो होता नहीं तो छोड़ देते हैं, या बस इतना ही मैं आत्मा हूँ तो उससे भी कुछ ज़्यादा नहीं होगा। लेकिन जैसे मैं आत्मा परमधाम से इस तन में अवतरित हुई हूँ, विश्व में शांति स्थापित करने के लिए, सबका कल्याण करने के लिए मैं आत्मा अवतरित हुई हूँ। ये बहुत गुड फीलिंग हो जाए, जैसे ये देह अलग है और मैं अलग हूँ। ऐसे मैंने अनेक शरीर लिए, अपने चौरासी जन्मों की एक माला सी बना लें और देखें कभी मैं देव शरीर में थी, कैसे शरीर बदलते बदलते आई हूँ, अब अंत में आ गई हूँ, अब इसे छोड़कर मुझे वापस अपने धाम चलना है। तो ये स्वदर्शन चक्र हो गया पूरा। ये सब प्रैक्टिस हमें बहुत करनी होती है, बिना प्रैक्टिस के अशरीरीपन होगा नहीं। और जो ऐसी प्रैक्टिस करते रहेंगे अशरीरी होने की, तो उनको बहुत बड़ा फायदा ये होगा कि अंत में शरीर एक सेकंड में स्वेच्छा से छोड़ेंगे। जैसे रोज बार बार शरीर छोड़ने का अभ्यास कर लिया तो आखिर में संकल्प किया और आत्मा देह से न्यारी हो जाएगी। दूसरा, जो बातें होती हैं संसार में बहुत सारी, उनका इफ़ेक्ट नहीं होगा मन पर। पास्ट भी भूलता जाएगा, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। क्योंकि आजकल अगर पास्ट ज़्यादा याद रहता है या किसी के शब्द ज़्यादा हर्ट कर गए और वो बार बार याद आ रहे हैं तो मानसिक रोग इससे बढ़ते जा रहे हैं संसार में। बाबा ने हमें पहले ये बहुत अच्छी विधियाँ सिखा दी हैं, तुम शरीरी होते जाओ तो ये मानसिक रोग तुम, तुमको टच भी नहीं कर पाएँगे। आत्मिक दृष्टि का भी अभ्यास रखें, इसे और बड़ा लाभ होगा। कि आत्मा के जो सातों गुण हैं, वो हमारे अंदर जागृत होने लगेंगे। हमारा चित्त शांत रहने लगेगा। अशांति चाहे कितनी बड़ी हो, समाप्त हो जाएगी। प्यार से हमारा मन भर जाएगा। जो घृणा, नफरत आदि की बात है, जिससे भी बहुत परेशानियाँ हो रही हैं संबंधों में, वो समाप्त होती जाएगी। हम बहुत सुखी होते जाएँगे। मैं सुख स्वरूप हूँ ये नहीं, हम बहुत सुखी होते जाएँगे। तो जो दुखों की फीलिंग्स हैं जन्म जन्म के, या इस समय भी जो दुख होते हैं, मान लो शरीर में दुख आ गया तो हमें ज़्यादा फील नहीं होगा। आप अनुभव करेंगे, बहुत ज़्यादा शरीरीपन का आप अभ्यास कर लें तो शरीर की कोई भी पीड़ा आपको परेशान नहीं करेगी, हल्की सी होगी और चली जाएगी। ऐसे ही अंदर की शक्तियाँ भी बहुत बढ़ती जाएँगी, निर्भयता भी आती जाएगी। आनंद भी बढ़ेगा, प्योरिटी बढ़ेगी, विकारों से वैराग भी होगा और विकारों का जो थोड़ा बहुत फोर्स रहता है, असर रहता है, बीज रहते हैं, वो भी जलकर नष्ट हो जाएँगे। तो सवेरे से शाम तक एक प्लान बना ले कि हम ये दो चार अभ्यास सारा दिन कर्म करते हुए भी करते रहेंगे तो उससे अशरीरीपन की स्थिति सहज ही बनती जाएगी। ओम शांति।